हेलो सर, आपसे जो डिस्कस हो रहा था ये orifice को लेके, तो एक छोटा सा हम स्केच बनाए आपके लिए। ये वाला पोर्शन आप देखिए, this is your pipeline basically, this from here to here, this is the pipeline part, okay. तो आपका पाइपलाइन का जो अभी आईडी है दैट इज 569 या ओडी, आप सरकमफ्रेंस हिसाब से हमने कैलकुलेट किया है, एक दो मिलीमीटर आगे पीछे होगा या दो तीन मिलीमीटर होगा मैक्सिमम, और more less that is the standard thing. और हम जो आपको फ्लैंज orifice दे रहे हैं, इस orifice में दो फ्लैंज है, तो हमारा फ्लैंज का देखिए आईडी है दिस 519 mm। तो हमारा फ्लैंज का जो आईडी है this will sit like this inside your pipe, this portion, okay, this portion inside ID. और इस फ्लैंज का जो पीसीडी है, the pitch circle dia, this is the PCD part, ये आपका है 610 mm, 600 mm, तो it is way above your pipeline. तो ये यहाँ से लेके ये पार्ट आप देखिए, ये हो गया आपका पीसीडी जो कि है 610 mm। और जब आप फ्लैंज को बैठाएँगे ये पोर्शन पे आपका वेल्ड होगा, ये दो पोर्शन पे वेल्ड होगा। और वेल्ड होने का बाद अंदर में जो फ्लैंज घुसेगा वो फ्लैंज का ID, that is the flange का जो आईडी होगा, that will, this will be that this, this part, this is the 519 mm। तो मेरे हिसाब से कोई इशू नहीं है, आप देख लीजिए। ये एक बार और हम बता दे रहे सर, ये फ्लैंज पकड़ लीजिए, ये फ्लैंज का ये पोर्शन हो गया 610 mm पीसीडी, ओके। और ये वाला जो पोर्शन है ये दिस इज 519 mm। तो आप एक वो तरीका कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं हम इसको एलोंगेट करें वो भी मैं कर सकता हूँ, कोई इशू नहीं है, उसमें करीब 15-20 दिन समय लग जाएगा। So this is the whole scenario. अब आप आगे डिसाइड कीजिए। और जब आप ये फ्लैंज को यहाँ एंटर करेंगे, आपको बेसिकली अलाइनमेंट को सही रखना होगा, ये alignment has to be right, okay. This is the whole thing sir. So I hope sir I have cleared your doubt. Thank you sir. In any question please get in touch with me. Thank you sir. Thank you.